तो आज में लेकर आयों कॉपर वेसल्स जो है इसमें जो ब्लैक स्ट्रेंज जो रहता है इसको कैसे क्लीन करेंगे कॉपर चीज जो है आज कल के जमाने में हम लोगों को बहुत इंपोर्टेंट है कुक करने में या पानी पीने में हर एक चीज में हम लोगों को बहुत एहमियत रखता है क्योंकि आज कल डिसीज जो है बहुत फेल चुका है especially like cancer बच्चों से लेकर बुड़े तक सबको cancer आ चुका है जी हाँ तो काफी इन जीजों को avoid करने के लिए science ने प्रूव किया है कि copper is one of the best तो but problem यह है कि in copper vessels में black strains आ जाते हैं और इनको it's better we need to clean it every day अब इसको clean करना इतना आसान भी नहीं है but we can do it very easily जी हाँ we can do it very easily तो आप मेरे सामने अभी देख रहे हो एक copper drum जी इस copper drum में मैं regular use के लिए use करता हूँ इसमें पानी को पोर करके आप 8 hours रख दें इसके ingredients जो है वो मिल जाएंगे later on when you drink this it is very healthy जी हाँ but the problem is what you can see here black strains सब ड्रम में यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं black strains जो है फैल चुका है तो अब इसको मैं कैसे क्लीन करूं इसमें आप देख सकते हैं यहाँ तो दोस्तों हम लोग अभी यहाँ पर जो है एक मिक्सचर तायार करेंगे जिसमें वेनेगर, सॉल्ट और लेमन इन तीनों का मिक्सचर है यस इन तीनों का मिक्सचर है लेमन, सॉल्ट और लेमन, सॉल्ट और वेनेगर जी हाँ तो इसको अच्छी तरह से mix कर दें, just leave it after, I mean after a mixture, just leave it for 5 minutes, better है, mix हो जाएगा, ओके, अब मेरी सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पर, इपूला, ब्लाक तरह से भर गया है, अब इसको मैं यहाँ पर, just take drop दाल देता हूँ, yes, totally clean, right, yes, just take drop दाल दें, just take pour कर दें, आपको रब करने की भी ज़रोत नहीं पड़ेगी, this, यहाँ देखिए, just, इस mixture को जो है, आप ऐसे ही डाल दें, और just इसको घुमा दें, इस drum को, अब मेरे पास drum है, तो मैं drum को घुमा रहा हूँ, and you can see it's totally clean now, yes, इसी तरह से दोस्तों, यह फुल ड्रम को मैं clean करूँगा, but obviously, जब मैं साइट में सब जाऊँगा, I need to use the brush, yes, I need to use the brush, let's see what happens, let's clean it, yeah, दोस्तों, आप देख सकते हैं, यह clean हो रहा है, yes, you can see the difference, यह भी मैंने clean किया है, और यहां पर जो है, यह पहले का black था, yes, it's cleaning, इतना घसने की भी, रब करने की जरौत नहीं पढ रही है, yes, you can see that, तो दोस्तों, this is how we can clean the copper vessels, और मैं suggest करता हूं, कि आप सब लोग, copper vessels को use करें, अपने daily use के लिए, जी हां, अपने daily use के लिए copper vessels को use करें, thank you दोस्तों, thanks for watching this video, ऐसे ही वीडियोज जाजा देखने के लिए, browse me tv को subscribe करें, share करें, view करें, thank you, have a nice day, Allah Hafiz. लिए, जी है? लोगए...